नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। हमारे पड़ोसी और हमारे 1947 से ही दुश्मन बने बैठे पाकिस्तान के जो हालात इस समय हो गए हैं, आर्थिक तौर पर भी दिवालियापन के कगार पर है। अगर हम सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक सांस्कृतिक शायद कभी था नहीं, और जो वहाँ की रक्षा, सुरक्षा, कानून, उन सारे पैमानों पर भी निगाह दौड़ाए तो पूरी तरीके से एक विफल राष्ट्र राष्ट्र शायद वो कभी बन भी नहीं पाया, पर एक विफल देश जो है वो होता हुआ दिखाई दे रहा है, बल्कि हो चुका है। वैसे तो जो दो देश बनने का जो कॉन्सेप्ट था और इस्लाम के आधार पर जो बंटवारा हुआ था 1971 में जब पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश में परिवर्तित हो गया, तो वो तो टू नेशन थ्योरी का जो थियरी का जो एक कॉन्सेप्ट था वो तो उसी समय ख़त्म हो गया था। इसके अलावा भी पाकिस्तान में अलग-अलग क्षेत्रों में, बलूचिस्तान हो, सिंध हो, गिलगिट हो, बाल्टिस्तान हो, पीओजेके हो, या जो अलग-अलग समुदाय हैं उनके बीच में भी जिस तरह के संघर्ष देखने को मिलते रहे हैं, वो वैचारिक भी हैं, सैद्धांतिक भी हैं, भाषाई भी हैं, दूसरे भी हैं, उसको लेकर के भी बहुत बड़े सवाल खड़े होते रहे हैं। लेकिन हाल में जो कुछ हुआ है, और विशेषकर मैं बहुत पीछे ना जा कर के जब जनरल मुशर्रफ के टाइम में नवाज शरीफ का तख्ता पलटा गया था, वहाँ तक ना जा कर के अगर हम 2018 से 2023 के ही इस कालखंड को लें तो पता चलता है कि वहाँ अब हालात ऐसे मोड़ पर आ गए हैं कि ये देश अब टूटने और बिखरने के कगार पर आकर के खड़ा हो गया है। ये हालात कौन क्यों बने, इनके लिए कौन जिम्मेदार है? क्या अब भी कोई गुंजाइश है कि ये देश टूटने और बिखरने से बच जाए? क्योंकि जिस तरीके से सेना और जो नागरिक हैं उनके बीच में तलवार तन गई है, सेना और imrankhan के समर्थकों की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा जो गवर्नमेंट जिस तरह की ला करके बैठाई गई है, जो बहुत ही अलोकप्रिय है, जिसके नेताओं पर तमाम तरह के आरोप हैं और उन्हीं को imrankhan ने हथियार बना लिया है सेना के खिलाफ, आज जिस समय हम ये बात कर रहे हैं उस समय भी वहाँ से बहुत डरावनी खबरें आ रही हैं। एक संगठन है, उस संगठन के पीछे कौन लोग हैं ये सब जानते हैं, पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान के बाहर भी। उनको सुप्रीम कोर्ट भेज दिया गया और वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा तोड़ करके अंदर घुस गए हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जो सेना, जो अर्धसैनिक बल, जो पुलिस अपने देश के सुप्रीम कोर्ट की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं, अपने सेना के लाहौर के कोर कमांडर के घर को, उनको, उनके परिवार को महफूज नहीं कर पा रहे हैं, उस सेना का आज क्या हाल हो गया है। वो सेना जो सबसे ऊपर मानी जाती थी और जिसके बारे में कोई कमेंट भी करना पसंद नहीं करता था, उस पर आंख मूंद करके भरोसा करता था, वो सेना अगर आज कटघरे में है और उसके अधिकारियों पर, उनके घरों पर हमले हो रहे हैं, यहाँ तक कि रावलपिंडी में जो उनका मुख्यालय है वहाँ भी लोग घुस जाते हैं और तीन कोर कमांडर ऐसे हैं जो सेना प्रमुख का आदेश मानने से ही इनकार कर देते हैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ऐसा लगता है कि पाकिस्तान टूटने और बिखरने के कगार पर जाकर के पहुंच गया। मेरे साथ आज बहुत ही ख़ास मेहमान जुड़ रहे हैं, Swati Torsekar जी, जो अंतर्राष्ट्रीय मामलों की भी और ख़ास तौर से पाकिस्तान के मामलों की भी बहुत ही माहिर जानकार हैं। तो स्वाति जी को जोड़ करके इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। स्वाति जी नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते, नमस्ते ओंकार जी।
स्वाति जी, इस समय जो सिनेरियो बना हुआ है पाकिस्तान में, पहले तो उस पर मैं एक टिप्पणी चाहूंगा और फिर चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे।
हाँ जी, एक परिस्थिति ऐसे वहां पर निर्माण होते हुए हम सबने देखी है कि imrankhan की सत्ता चली गई, उसके बाद उन्होंने हार तो नहीं मानी, पूरे पाकिस्तान का दौरा करते करते उन्होंने हर जगह पे अपनी मीटिंगें चलाई और जनता जो है वो उनकी भीड़ उमड़ती हुई हम लोगों ने इन मीटिंगों में देखी है। अभी इससे थोड़ा बहुत बोध लेकर वहां की सरकार हो या लश्कर हो, उन्होंने अपने जो पैंतरे हैं वो बदलने की जरूरत थी, लेकिन वैसा होते हुए दिखाई नहीं दे रहा। और ऐसे लगता है कि सब जगह इमरान हो, सरकार हो या लश्कर हो, अहंकार में डूबे हुए दिखाई दे रहे हैं। और इसका ही परिणाम जो है वो एक कानूनन लड़ाई चलती है वहां पर, और अगर कानूनन रहती है तो भी ठीक है, लेकिन वो रास्ते पे कब उतरती है, जनता उतर रही है, सरकार ने पुलिस उतराई है और उनका वहाँ के जो लश्कर है उन्होंने निम्न लश्करी दल भेजकर एक अरेस्ट करने का जो ड्रामा बनाया, ये सब चीजें जो है वो वहाँ की जो आम जनता है उनके लिए बहुत चिंता करने की चीज है। एक तरफ तो आर्थिक परिस्थिति ऐसी है, उससे उभरने के कोई संकेत नहीं है। ये सब जो पार्टियां हैं, राजकीय पक्ष हो, वहाँ के दल हो, सरकार हो या लश्कर हो, इन्हें किन्हीं को भी रुचि नहीं है कि आर्थिक संकट से पाकिस्तान को बाहर निकाले। तो ये बहुत चिंताजनक विषय है।
स्वाति जी, हाँ, हमारे दर्शक ये समझना चाहेंगे, 1947 में दो देश, हालांकि भारत तो 5000 साल की सभ्यता वाला देश है और एक ऐतिहासिक देश कालखंड देखा है भारत ने, तो यहाँ की सभ्यता, यहाँ की संस्कृति, यहाँ का इतिहास बहुत ही समृद्ध है। लेकिन 1947 में आज़ादी भी मिली और एक देश भी अलग हो गया पाकिस्तान के रूप में। भारत इतनी तरक्की कर चुका है कि आज पूरी दुनिया में उसका डंका बज रहा है। पाकिस्तान पूरी तरीके से बदहाली के कगार पर जाकर के खड़ा हो गया है। पाकिस्तान की इस बदहाली के लिए जिम्मेदार कौन है और कौन-कौन से कारण रहे हैं जिनकी वजह से आज पाकिस्तान की ये हालत हो गई है?
जी हाँ, इसमें से एक सबसे बड़ी चीज है कि वहाँ की जो पॉलिटिकल पार्टीज है उन्होंने कभी एक कंसेंसस, शुरुआत का जो पहला दशक था, भारत में तो 1947 में हमें आज़ादी मिली और 1950 में हम अपनी घटना लेकर आ गए। उसी घटना को पकड़ते हुए आज हमने 70 साल 75 साल का एक प्रवास जो है वो पूरा किया हुआ दिखाई देता है। लेकिन पाकिस्तान में घटना तो बनी ही नहीं थी, उस पर जो बहस चल रही थी, पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के ऊपर आरोप करते हुए दिखाई दिए और नए नई चीजें लाते रहे, तो एक तो घटना बनी नहीं, इसका जो है फायदा उठाते हुए वहां की आर्मी जो है उन्होंने बार बार सत्ता अपने हाथ में ली थी, ऐसे दिखाई देता है। और जब भी जब भी आर्मी ने सत्ता हाथ में लेने का सवाल आया तो वहां की जो जुडिशियरी है वो भी उन्हीं के साथ खड़ी थी, ऐसे दिखाई दिया। एक जिसे बोलते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी करके एक तत्व है, उसे खोज निकाला था वहां की कोर्ट ने और बोला गया कि जब भी जब भी देश की सुरक्षा खतरे में है तो कानून क्या बोलता है इसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं, लश्कर अपने हाथ में इस देश को ले और इसे सुरक्षित करे। तो ये जो डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी था, उसी से शुरुआत हो गया और ये जो आज जिस कगार पर आके खड़े हैं, ये इस तरह के जो मैं तो इसे मरकट लीला बोलती हूँ, इसी का परिणाम है कि आज ये उभर नहीं पा रहे हैं किसी भी संकट से।
और स्वाति जी, 2018 में कौन नहीं जानता है कि इमरान खान सेना की ही कठपुतली बन करके आए थे सत्ता में और सेना की वजह से ही वो प्रधानमंत्री बने थे। और सेना प्रमुख के साथ, जनरल कमर बाजवा के साथ इनकी जो समझबूझ थी, अंडरस्टैंडिंग, और जिसको हम कहें कि आज अगर इमरान खान की भाषा में ही कहें, जो दोस्ती थी, जो कहना चाहिए कि बिल्कुल दूध और शक्कर जैसी जो इनकी हालत बन गई थी, और अब ये छाती पीट रहे हैं कि कमर बाजवा ने मेरी पीठ में छुरा घोंपा। और वो कौन सा प्रकरण था जिसकी वजह से दोनों के मतभेद पैदा हुए, तो बहुत सारे लोगों को पता होगा, जानकारी होगी। यही सेना प्रमुख असीम मुनीर आईएसआई के सर्वे सर्वा हुआ करते थे और इन्होंने बाकी तो छोड़ दीजिए, खुद इमरान खान और इनके कुछ करीबी रिश्तेदारों की जासूसी कराई थी, जिसकी भनक इमरान खान को लग गई थी और उन्होंने इन्हें रिमूव करने का आदेश जारी कर दिया था। आज वही सेना प्रमुख और इमरान खान बिल्कुल आमने सामने खड़े हैं। ये जो पाकिस्तान में एक रीत नीत बना ली सेना ने कि किसी एक को let down करना है, किसी दूसरे को लेकर के आइए, उसको अपनी कठपुतली बनाइए, उसको यूज करिए और फिर थ्रो कर दीजिए। क्या उसी का नतीजा है कि इमरान खान आज तन करके सेना के खिलाफ खड़े हो गए हैं?
हाँ, सेना और वहाँ के जो राजकीय दल है, इनके संबंध सिर्फ उनको सत्ता में लाने तक ही मधुर रहे हैं और बाद में हर किसी में खटास तो आ गई। जो बेनजीर भुट्टो की नेतृत्व के हम मामला देख सकते हैं या नवाज शरीफ का उदाहरण है, ये दोनों जगह पर शुरुआत में जो सत्ता में आ गए तो लश्कर उनके साथ था और आगे चलकर जो संबंध है उसमें जो तनाव पैदा हो गया उसी में उन्होंने अपनी सत्ता भी खो दी। तो यही कारण था कि 90 के दशक में जब भी इमरान खान तो बहुत मशहूर क्रिकेटर थे और एक वहाँ की जो जो बोलते हैं नवी नई पीढ़ी थी, उनके ऊपर उनका बहुत प्रभाव था। इसे देखकर लश्कर ने उन्हें धीरे धीरे चलकर सामाजिक जीवन में आने के लिए प्रोत्साहन देते रहे थे। उसी का जो कल्मिनेशन है वो 2018 में उन्हें उन्होंने सोच लिया कि एक तो जनता भी बिखर चुकी है, उन्हें ना पीएमएल अच्छा लगता है ना पीपीपी, तो क्यों ना तीसरा एक कोई पर्याय निर्माण करे विकल्प, इसलिए इमरान को खड़ा किया और उन्हें जीता भी दिया लश्कर ने। वो खुद तक कुछ कर नहीं सकते थे, कोई लोक नेता नहीं है, कोई मास लीडर नहीं है, और उन्हें समझ भी नहीं है, पॉलिटिक्स की भी नहीं, राज्य कारभार कैसे चलाया जाता है उसी की भी समझ नहीं है। तो एक प्रकार से कठपुतली ही थे।
आज क्या ये माना जाए कि चूँकि पाकिस्तान बिल्कुल दिवालियापन के कगार पर है, कोई भी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान उसे चिमटे से भी छूने को तैयार नहीं है, कोई नया कर्ज देने को तैयार नहीं है, इसके अपने जो करीबी हुआ करते थे, और वो करीबी भी क्यों होते थे? क्योंकि उनके अपने आर्थिक हित जुड़े हुए थे, चाहे सऊदी हो, चाहे चीन हो, या पहले और पीछे जाएं तो अमेरिका हो, उन्होंने अब मदद से हाथ खींच लिया है एक तरीके से। आईएमएफ के यहाँ इनकी पिछले छः सात महीने से फाइल पड़ी हुई है, वो जवाब तक देने को तैयार नहीं है, तरह तरह की शर्तें थोप रहा है। तो क्या सेना को अब इस बात का अंदाजा हो गया है कि ऐसी स्थितियों परिस्थितियों में अगर उसने मार्शल लॉ लागू किया तो देश चलाना उसके लिए बिल्कुल आसान नहीं होगा और जो थोड़ी बहुत इज्जत अभी बची हुई है वो भी मिट्टी में मिल जाएगी?
हाँ, उनको एहसास तो है। एक है वो जो लुगार अमेंडमेंट लाए थे अमेरिका में, तो उसी की वजह से एक चीज स्पष्ट हो गई कि जब भी कभी लश्कर ने अगर हाथ में लिया राज्य कारभार तो और कू करके मतलब बंड करके अपने हाथ में कारोबार ले लिया तो अमेरिका उनकी पूरी आर्थिक मदद जो है बंद कर देगा। तो एक ये कारण है कि उसी के बाद कभी वहां पर लश्कर ने सीधे तो सत्ता हाथ में नहीं लिए, लेकिन पीछे रहते हैं, पर्दे के पीछे रहकर जरूर अपना राज चलाने की कोशिश करते हैं। लेकिन एक बात है, आपने आईएमएफ की जो बात कही है उसके इसमें मैं बोलना चाहती हूँ कि आईएमएफ ने जो शर्तें लगाई है, उन्होंने दो चीजें बोली है कि एक तो आप सभी रा, राजनीतिक दल है उनकी इस पर स्वाक्षरी हो जाए, क्योंकि आज एक दल सत्ता में है, कल दूसरा आएगा और वो बोलेगा ये करार हमारे बीच में नहीं हो गया था, तो हमें ये स्थिति नहीं चाहिए, सबकी स्वाक्षरी हो इसके ऊपर। और दूसरा आईएमएफ ने बोला है कि आप लश्कर पर कितना खर्चा करते हो इसका पूरा विवरण ब्यौरा हमें दे दो, क्योंकि लश्कर पर जो पाकिस्तान खर्चा करता है वो फिजूल है। जो एक डर उन्होंने पैदा करके रखा है कि ताकि भारत अपने ऊपर आक्रमण करेगा, इसलिए हमें तैयार रहने की जरूरत है। और ये डर दिखा दिखा कर जितनी भी आय है पाकिस्तान की उसमें से बहुत बड़ा हिस्सा अपनी तरफ खींचा है लश्कर ने बहुत सालों से। तो ये स्थिति जो है इसमें आईएमएफ समझती है कि यही चालू रहा और इनका सुरक्षा पर जो खर्चा हो रहा है वो ऐसे ही रहा तो ये कभी भी अपना कर्जा वापस नहीं कर सकते। इसीलिए उन्होंने बोला है कि आपका डिफेंस एक्सपेंडिचर है इसमें भी हमें आप कैसे कटौती करने हो इसका ब्यौरा दीजिए, और वहीं पे सब अटका है। लश्कर जानता है कि ये उनके खर्चे तक मामला आने वाला है और कई तरह से दबाने की कोशिश भी कर सकते हैं।
आप में से बहुत सारे लोग तो जानते होंगे, स्वाति जी जो लश्कर शब्द का इस्तेमाल कर रही है वो सेना के लिए कर रही है, जो वहाँ की डिफेंस सिस्टम, जो ख़ास तौर से सेना। तो बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है कि कहीं लश्कर तैयबा की बात तो नहीं करें, लेकिन वो सेना से उनकी मुराद है।
नहीं, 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 लश्कर तैयबा सही
अ, अ, स्वाति जी, जिस कंडीशन में आज पाकिस्तान आकर के खड़ा हुआ है, जहां पहली बार सेना के खिलाफ लोग सड़कों पर हैं, जहां पहली बार सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे को तोड़ करके, मेन गेट को तोड़ करके लोग अंदर घुस गए हैं, ये जो स्थितियां परिस्थितियां निर्माण हो रही हैं, क्या इसके बाद हम ये कहें कि एक धक्के की ज़रूरत है बस पाकिस्तान टूट करके बिखर जाएगा?
जरूर। और हम देखते हैं कि सेना की देखिए आज तक कभी ऐसे नहीं हुआ कि वहां के जो मुल्ला है वो हमेशा सेना के साथ रहते थे। आज मुल्ला है लश्कर सेना के विरोध में खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। वहां की जो न्याय व्यवस्था है वो भी सेना के साथ खड़ी थी। मैंने ये जो डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी की जिक्र की वो भी उसी का एक उदाहरण है कि जहां पर न्याय व्यवस्था ने उनका साथ दिया था, आज वो भी उनके खिलाफ हो रही है। तो ये परिस्थिति अद्भुत है।
लोग भी मानते थे, आज तक पाकिस्तान की जनता तो इनके लिए एक गौरवशाली उद्गार रखती थी कि बोल रहे थे कि सेना है इसलिए हमारा देश है, वो वो ही रक्षा करेंगे और वही इसे आगे ले जाएंगे। इतना बहुत बड़ा एक भरोसा था, विश्वास था लोगों को। ये लोगों का विश्वास जो है ये पूरी तरह टूट गया है और इसीलिए ये जो परिस्थिति निर्माण हो गई है, तो लश्कर ने अपने जो नेचुरल सोर्सेस थे सपोर्ट के या उनके साथ देने वाले जो फैक्टर्स थे वो पूरी तरह खो दिए हैं। और इतना ही नहीं, हमने तो वार्ताएं सुनी है कि उनमें दो शक्लें हो गई है, सेना में फूट पड़ी है। एक जो तख्ता है वो उनको चार या पांच कोर कमांडर है, उन्होंने आदेश पालने से इनकार कर दिया है और इसीलिए उनके ऊपर अभी कोर्ट मार्शल चल रहा है। इसी भी एक मैंने देख ली जो वार्ता थी, तो कोर्ट मार्शल समझ रहे हैं कि कुछ सत्तर अस्सी लोगों के ऊपर चल रही है अभी। तो ये जो स्थिति है ये ठीक नहीं है। तो एक अटूट नहीं रही सेना वहां की और उनके साथ देने वाले फैक्टर भी साथ नहीं है। तो इसलिए आज सेना, ये देश जो है ये संभल सकेगी कि नहीं, इसके ऊपर सवाल इसलिए खड़ा हो गया है।
बहुत बड़ी बात आप कह रही हैं। क्या हम ये मान लें कि जो कमज़ोर हुई है सेना, जो अंदरूनी उसके विवाद, मतभेद और फूट सामने आई है, उसके बाद से हालात और ज़्यादा पेचीदा हो गए हैं और ज़्यादा इस बात की संभावना बढ़ गई है, क्योंकि सेना जब तक मजबूत थी तब तक पाकिस्तान बना रहा था। भले ही अ, सरकारें आती रही, जाती रही, टूटती रही, तख्ते पलटे जाते रहे, पर सेना चीज़ों को संभालती रही और सेना पर लोगों का भरोसा भी जमा रहा पाकिस्तान में। अगर सेना कमज़ोर हो गई है, टूट रही है, बिखर रही है, तो देश को बचाना बहुत मुश्किल होगा।
हाँ, एक और दूस एक मैंने जो बोल दिया कि उनके साथ आने वाले फैक्टर है वो सब बिखर गए, उन उन्हीं में ही फूट पड़ी है। तीसरी बात यह है कि हम देखते हैं कि अगले दो या तीन दशक में इस सेना ने कोई भी युद्ध ऐसे नहीं छेड़ा है कि जिसमें उनके खुद के सैनिक ने उन्होंने शामिल हो गए हो। इन्होंने तो हमेशा प्रॉक्सी वॉर किया है। तो जो दहशतगर्दी करने वाले जो गुट हैं उन्हें पालते रहे, उन्हें पैसा देते रहे, उन्हें शस्त्र सामग्री जो है वो पहुंचाते रहे और उन्हें छोड़ते रहे अफगानिस्तान में चाहे या भारत में, जम्मू कश्मीर में या पंजाब में, और उनके हाथों द्वारा ये युद्ध करते रहे। तो इनका जो युद्ध सराव है, ये भी आज शक में आ गया है। और जो सेना जो है वो उतरी भी रण में तो क्या कर सकेगी, इस पर सवाल भी हो सकते हैं कि एक तो पैसा नहीं है। जो ना जनरल बाजवा की एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस मतलब खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, लेकिन जहाँ पर कोई मीडिया कर्मी हाजिर थे, उन्होंने बताया कि बाजवा जी बोल रहे थे कि हमारे टैंकों में भरने के लिए हमारे पास डीजल पेट्रोल नहीं है, हम कहाँ से इनका सामना कर सकते हैं।
जी, जी।
तो ये हालात है इनकी, उन्होंने भी समझ लेना चाहिए कि कहाँ तक ये चीजें जो है, इमरान खान और कुछ नहीं मांग रहे, वो तो सिर्फ बोल रहे हैं अगले साल से कि आप इलेक्शन करवाओ। अभी इस पर जो <laughs> मैं इसलिए मैं बोलती हूँ ईगो है, अहंकार है सभी पार्टियों का जो भी इन्वॉल्व है इसमें, इसलिए ये सब स्थिति पैदा हो गई है।
और स्वाति जी, इमरान खान ने ही ये हालात निर्मित किए हैं जो आज पाकिस्तान में दिखाई दे रहे हैं कि पहली बार लोग सेना के खिलाफ सड़कों पर उतर गए हैं। सेना के जो मुख्यालय है रावलपिंडी, लाहौर, पेशावर, क्वेटा, वहाँ पर अटैक भी हुए हैं और इस तरह की स्थितियाँ, परिस्थितियाँ पाकिस्तान में इससे पहले कभी निर्मित नहीं हुई। क्या भारत को दबे छुपे ही सही इमरान को मजबूत करना चाहिए या उसके भी खतरे हैं?
एक आज हम देखते हैं तो वो एक चेहरा बना हुआ है जो लश्कर के साथ लड़ने वाली जो भी ताकत है उसका ये चेहरा बन गए हैं। और इमरान के पीछे भारत कितना है आज हम बता नहीं सकते, लेकिन उनके साथ देने वाले जो प्रमुख आईएसआई प्रमुख थे फैज हामिद, वो तो डेफिनेटली उनका साथ दे रहे हैं। तो ये हम हम भारत तो सीधा डायरेक्ट तो वहां पर मदद पहुंचा तो नहीं सकते, लेकिन एक बात जरूर है कि जब तक लश्कर वहां पर स्ट्रांग है तब तक ये पाकिस्तान जो है अपने लिए एक मुसीबत कायम बना रहेगा। और अगर लश्कर की ताकत कम हो रही है और उनको दबाकर कोई पॉलिटिकल डिसीजन लेने वाला आदमी, वो व्यवस्था अगर मजबूत हो रही है तो उसका तो जरूर साथ देना चाहिए।
आपकी दृष्टि में क्योंकि अब तक क्या हुआ है कि जो जो सेना को नापसंद रहा है या सेना अपने लिए भविष्य के लिए जिसको खतरा मानती रही है, उनको तो या तो फांसी पर लटकाती रही है या उड़ाती रही है। इन अपने ही जनरल ज़ियाउल हक तो हवा में ही ख़त्म हो गए थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी पर चढ़ा दिया था। उनकी बेटी बेनज़ीर भुट्टो प्रधानमंत्री रही, वो जब स्वदेश लौटी तो उनको भी एक आत्मघाती दस्ते ने उड़ा दिया। नवाज़ शरीफ ने अपनी अकल से काम करने की कोशिश की तो जनरल मुशर्रफ ने उनको गिरफ़्तार करा दिया। एक बार तो लगा कहीं इनका हश्र भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा ना हो जाए, फिर कोई समझौता हुआ, उनको देश से बाहर जाने दिया गया। imrankhan जिस तरीके से खुलकर के सेना प्रमुख के खिलाफ बोल रहे हैं और बहुत ही आक्रामक हैं और जिस तरह जुडिशरी का उनको साथ मिल रहा है, आपको क्या लग रहा है, बचे रहेंगे क्या imrankhan या इनका भी वही हश्र होगा जो पहले कई का हो चुका है?
हाँ, एक इमरान ने एक मैं बोली कि जैसे ये ना समझ है, इन्हें राजनीति की या जनमानस जानने की कोई कसब इनके पास नहीं है, कौशल्य नहीं है। तो इन्होंने जो है पाश्चात्य देश है, अमेरिका हो या यूरोपीय देश हो, इन सबसे अपना पल्ला झाड़ लिया है। तो वो जो देश है वो उनके साथ नहीं है, ना कि रशिया या चाइना भी उनके साथ है। चाइना के लिए इन्होंने सीपेक का जो प्रोजेक्ट है उसे ही थमने की कोशिश की थी। तो बाहर से मदद तो उनके लिए पूरी बंद है, अंदर से जो मदद है, मैं एक सिर्फ कानूनी मदद इनके पास है, लोग जरूर साथ है, लेकिन अगर लश्कर ने तय कर लिया तो ये कहाँ उनको दफा कर देंगे हमें पता नहीं चलेगा, क्योंकि इनकी ताकत इतनी लश्कर से बड़ी ताकत नहीं है। इसलिए अगर लश्कर में जो फूट पड़ी है उसी में से अगर ताकत मिलती है तो हाँ जरूर ये बाहर निकल सकते हैं इसमें से।
बहुत बहुत धन्यवाद स्वाति जी, बहुत ही कीमती समय आपका और उसमें से आपने ocn network के लिए समय निकाला। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much.
धन्यवाद ओंकार जी, मुझे बुलाने के लिए मौका दिया।
नमस्कार। Thank you so much, thank you so much.
Thank.